इस वीडियो में What You Do Is What You Are के सवाल जवाब को मुकम्मल किया जाएगा। तो चलिए मिलकर पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। Question number one, What is McWhirter's tone, यानी राइटर के मतलब पूछा जा रहा है कि उनका अंदाज़ बयां किस तरह का है, आया उसमें तंज है या मजाक का पहलू है। Illustrate it with few words and phrases that establish the tone. तो आ, हमने इसकी मिसाल देनी है इलस्ट्रेट करने के लिए, यानी मजमून में से कोई ना कोई हवाला देकर बताना है कि किस तरह से मुख्तलिफ़ किस्म की जो अल्फाज या फ़िक्रे वगैरह वहाँ इस्तेमाल हुए हुए हैं उनमें किस तरह का अंदाज़ अपनाया गया है। जवाब देखते हैं। Answer number one, McWhirter's tone of the essay is quite serious, यानी उनका जो अंदाज़ बयां है मैकवाइटर का वो खासा संजीदा है। एंड डायरेक्ट, यानी संजीदा होने के अलावा वो खा, खासा वाज़ेह है, यानी वो खुलकर बात को बयान कर रहे हैं, ढके छुपे अंदाज में बात नहीं की उन्होंने। It is judged through his writing style, और उनका जो लिखने का अंदाज़ है उससे पता चलता है इसका, इस अंदाज़ का। In this essay he has criticized the society that people are in a bad habit of judging others with what they do. और पहले से इसे को समझ लेते हैं कि इस मजमून में उन्होंने इस बात पर तनकीद की है कि ये माशरा जो है इसमें लोगों के अंदर एक ये बुरी आदत पाई जाती है कि वो एक दूसरे का तखमीना लगाते रहते हैं, यानी एक दूसरे का अंदाज़ा पहले से ही लगाने की कोशिश करते हैं या अपनी तरफ से एक जहन बना लेते हैं फ़लाँ शख्स जो है वो इस किस्म का होगा। मिसाल के तौर पर अगर उसके पास कोई ख़ास ओहदा है उसकी इज़्ज़त की जाती है, जो ज़्यादा पैसा नहीं कमाता उसे इतनी अहमियत नहीं मिलती। यानी लोग एक तरह से एक दूसरे को जांचने की बुरी आदत में मुब्तला हैं। विद what they do, यानी जो काम वो करते हैं उसकी बिना पर, और with what profession they belong to, और या फिर वो जिस शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं उसकी बिना पर। हैज़ यूज्ड द क्वेश्चन, माफ़ कीजिएगा, with what they do और with what profession they belong to, यानी जो भी कोई वो आ, काम करते हैं या शोबा उन्होंने इख्तियार कर रखा है उसके, उसकी, यानी उसको मद्देनज़र रखते हुए लोग एक दूसरे का मुवाज़ना करते रहते हैं। Writer has used the question technique so to draw the reader's attention towards the serious but ignored matter. तो मुसन्निफ़ जो हैं उन्होंने सवाल करने की जो एक तर्ज या अंदाज़ अपनाया जाता है एक मजमून के अंदर उसे इस्तेमाल किया है ताकि पढ़ने वालों की तवज्जो वो एक संजीदा मसले की तरफ दिला सकें जिसे कि आम तौर से नज़रअंदाज कर दिया जाता है। He uses the words like a tired teacher, और फिर इसके लिए जिस तरह से इलस्ट्रेट करने के लिए कहा गया तो इसी मजमून से चंद एक मिसरे वगैरह लिए गए हैं, जैसे कि उन्होंने इस्तेमाल किए हैं ये अल्फाज। अ टायर्ड टीचर यानी माफ़ कीजिएगा, अ रिटायर्ड टीचर यानी यानी मुलाजमत से फ़ारिग शुदा टीचर। अ लेड ऑफ वर्कर यानी एक ऐसा मुलाजिम जिसे आर्जी आर्जी तौर पर बरतरफ कर दिया गया होता है, तो उसके लिए निकाला गया या बरतरफ किया गया मुलाजिम के वो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं लोग। जस्ट समथिंग, जस्ट समथिंग यानी महज कुछ, ऐसे अल्फाज भी इस्तेमाल किए जाते हैं ऐसे लोगों के लिए जिनके पास नौकरी वगैरह नहीं होती। वैल्यूड एंड वैल्यूलेस वगैरह एट्सेट्रा यानी वगैरह। वैल्यूड यानी जिनकी इज़्ज़त की जाती है, उनके पास कोई काम वगैरह होता है और या कोई अच्छा ओहदा होता है तो उन्हें काम का शख्स माना जाता है, जबकि वैल्यूलेस कि जिनके पास कोई ओहदा वगैरह अच्छा ना हो उन्हें बेकार माना जाता है, बेवक़त माना जाता है। To etcetera to establish the tone यानी इस मजमून की जो तर्ज है उसके लिए उन्होंने राइटर ने इस किस्म के मिसरे वगैरह इस्तेमाल किए हैं इस मजमून के अंदर, यानी ख़ासी संजीदगी से उन्होंने अपनी राय का इजहार किया है और ख़ासी डायरेक्ट या खुले अल्फाज में अपने नुक्ता नज़र को बयान किया है। Question number two, what is the theme of the essay What You Do Is What You Are? यानी ये जो मजमून है What You Do Is What You Are, इसका मौजू क्या है या मरकज़ी ख्याल क्या है? तो जवाब देखते हैं। The theme of the essay What You Do Is What You Are is that we as a whole are involved in a bad habit of judging other people's worth. यानी ये जो मजमून है What You Do Is What You Are, इसका मौजू ये है कि हम कुल्ली तौर पर यानी हम सब ही तकरीबन इसमें शामिल हैं कि हमारे अंदर ये एक बुरी आदत है कि हम लोगों का तखमीना लगाने की कोशिश करते हैं, उनके बारे में अंदाज़ा लगाने की कोशिश करते हैं कि उनकी वक़त क्या है, यानी कमतर बदतर ऊंचा या नीचा उनको जानते हैं हम उनकी on the basis of their jobs instead of their personal qualities. उनकी जो नौकरियां वगैरह होती हैं, उनके पास कोई ओहदा हो या ना हो, उसकी बुनियाद पर, उसकी बिना पर हम उन्हें ऐसा जांचते हैं, इस तरह से हम उन्हें देखते हैं, न कि उनकी कोई ज़ाती जो खूबी है उसको हम यानी सामने नहीं रखते या उसको अहमियत नहीं देते एक तरह से, बल्कि उनके ओहदे को अहमियत देते हैं या जिस कदर वो पैसा कमाते हैं उसके लिहाज से उनकी इज़्ज़त होती है। तो ये है दरअसल मज़मून या मौजू इस मज़मून का, यानी मुआशरे की एक बुराई है कि जिसकी तरफ इसमें इशारा किया गया है। Question number three, McWhirter says that we define and judge ourselves according to the job we do. यानी ये जो मुसन्निफ़ हैं इस मज़मून के मैकवाइटर, उनके मुताबिक हम ख़ुद को अपनी नौकरी की बिना पर जांचते हैं कि आया हमारी क्या अहमियत है। Do you agree why? क्या आप इस बात से मुत्तफ़िक़ हैं और क्यों? जवाब देखते हैं। The more a person earns from his job, यानी कोई शख्स जितना ज़्यादा पैसा कमाता है अपनी नौकरी के ज़रिए, the more he receives respect from others, तो उतनी ही ज़्यादा उसको इज़्ज़त मिलती है दूसरों से। Similarly, we too want to get respect from people around us according to the job we perform. बिल्कुल इसी तरह से हम भी यही चाहते हैं कि हमारे इर्द गिर्द के लोग हमें उसी तरह से इज़्ज़त दें कि जिस मुताबिक हमारी कोई नौकरी या हमारा ओहदा होता है। Hence, the writer's opinion seems agreeable. लिहाजा मुसन्निफ़ जो हैं उनकी राय से इत्तफ़ाक़ किया जा सकता है कि हम ऐसा ही करते हैं कि हम ओहदों और नौकरियों की बिना पर लोगों को अच्छा या बुरा या कमतर या बदतर जान जानते हैं। Question number four, what according to McWhirter. अगला सवाल देखते हैं और यहाँ एक तस्हीह भी करनी है। ये जो राइटर का नाम है ये मैकवर्टर है और इसमें इसकी जो स्पेलिंग है इसमें लेटर are भी इस्तेमाल होता है, आई के बाद मैकवर्टर इसे पढ़ा जाता है। तो चलिए देखते हैं question number four, what according to McWhirter is the attitude of people towards the unemployed people, यानी मैकवर्टर के नज़दीक लोगों का क्या रवैया होता है उन लोगों के मुतालिक जो कि बेकार होते हैं या उनके पास कोई रोज़गार नहीं होता। जवाब देखते हैं। People consider unemployed people worthless human beings, यानी लोग जो हैं वो बेकार या ऐसे लोगों को कि जिनके पास कोई नौकरी वगैरह नहीं होती, उनको उनकी कोई वक़्त वो नहीं समझते, उनको यानी बेहैसियत इंसान कह सकते हैं। Who don't have the right to be respected by others, जिनका कोई हक नहीं बनता कि उनको कोई उनकी कोई इज़्ज़त करे इन द सोसाइटी, माशरे के अंदर। They regard such people valueless and define them as unfortunate people. तो लोग उन्हें बेवक़त समझते हैं कि जिनकी कोई हैसियत नहीं होती और उनको वो बदकिस्मत लोग भी समझते हैं, यानी इस तरह से उनके साथ रवैया रखते हैं मैकवर्टर की राय के मुताबिक।
Question number five. According to McWhirter, we separate the valued from a valueless. यानी ये जो मुसन्निफ़ है मैकवर्टर, उनके मुताबिक हम काबिल कदर को अलग कर देते हैं बेवक़त या बेकदर लोगों से। Give some examples of your own if you agree with the writer. तो आपने अपनी तरफ से कोई मिसालें देकर वाज़ेह करना है इस बात को अगर आप मुसन्निफ़ की इस बात से इत्तेफाक करते हैं। तो जवाब देखते हैं। Answer number five, according to McWhirter, we separate the valued from valueless. यानी पहले ही जुमले में इस बात का एक तरह से इकरार किया गया है, इससे मुत्तफ़िक होने की कोशिश की गई है कि ये जो मुसन्निफ़ है उनके मुताबिक हम काबिल कदर को बेकदर से अलग करने की कोशिश करते हैं, उन्हें अलग अलग देखते हैं या दो हिस्सों में हम लोगों को बांटते हैं अपने माशरे के अंदर। We usually respect a person who gets a handsome salary. हम आम तौर से उस शख्स की इज़्ज़त करते हैं कि जिसकी आमदन जो है वो ख़ासी अच्छी हो, और इंजॉयज़ एन अथॉरिटेटिव पोजीशन, या वो किसी अच्छे ओहदे पर लगा हो। On the other hand, we give less respect to such persons who do menial or labor work and earn a little amount. यानी और दूसरी तरफ हम बहुत कम इज़्ज़त देते हैं ऐसे शख्स को जो कोई मामूली काम करता है या हाथ का काम करता है, मेहनत मजदूरी यानी करता है हाथ से और बहुत कम पैसा कमाता है, तो उसको इतनी इज़्ज़त नहीं दी जाती। माई, अब यहाँ ऐसा है कि आप कुछ भी यहाँ हवाला दे सकते हैं, माय अंकल, माय आंट या फादर या जो भी कोई आप आ, हवाला देना चाहें, क्योंकि आपने आ, मिसाल देनी थी अपनी तरफ से, तो आप जो इर्द गिर्द रवैये देखते हैं उनको आप उनके मुतालिक बता सकते हैं, या अगर आप यूँ किसी का हवाला ना भी देना चाहें तो आप इस तरह से बात कर सकते हैं कि पीपल इन माय फैमिली या पीपल अराउंड मी, इस तरह करके दे गिव, और फिर इस तरह से आप जुमले को जारी रखेंगे। लेकिन यहाँ हमने सैंपल के तौर पे इस्तेमाल किया है ये लफ्ज़ my uncle gives more respect to his neighbour who is a manager at a renowned company. इसी तरह से आप बता सकते हैं कि मेरे अंकल जो हैं वो ज़्यादा इज़्ज़त देते हैं हमारे हमसाए में जो एक कोई मैनेजर हैं एक मशहूर कंपनी के। On the other hand I have seen, माफ़ कीजिएगा, on the other hand I have seen him scolding his servant on small issues. जबकि दूसरी तरफ मैंने उन्हें देखा है कि वो अपने मुलाजिम को छोटी छोटी बातों पर डांटते हैं, यानी उनका रवैया जो है इन दो लोगों से बिल्कुल मुख्तलिफ है, इन दोनों लोगों की तरफ बिल्कुल मुख्तलिफ है। जिसके पास ओहदा है उसको इज़्ज़त वो देते हैं, जबकि जो एक आम मुलाजिम है उसको डांटा भी जाता है। In this way we separate the valued from valueless. इस तरह से हम जो एक तफरीक कर देते हैं माशरे के अंदर काबिल कदर और बेकदर लोगों के दरमियान। Question number six, what makes a job or career esteemed in the eyes of society and why? यानी वो क्या चीज़ है कि जो किसी नौकरी या पेशे को लोगों की नज़र में ऊंचा या आला माशरे के अंदर दिखाती है और उसकी वजह क्या है? जवाब देखते हैं। A job or career is considered esteemed in, तो ये सवाल एक मरतबा फिर देख लेते हैं। What makes a job or career esteemed in esteemed in the eyes of society and why, यानी वो क्या चीज़ है कि जिसकी वजह से कोई भी नौकरी, पेशा या शोबा लोगों की नज़र में मुअज़्ज़ज़ समझा जाता है माशरे के अंदर और क्यों? जवाब देखते हैं। A job or career is considered esteemed in the eyes of society on the basis of the nature of job or business, यानी कोई भी जो शोबा है या पेशा है उसको मुअज़्ज़ज़ समझा जाता है माशरे के अंदर, यानी लोगों की नज़र में वो अच्छा समझा जाता है। तो उसकी जो वक़्त वग़ैरह है माशरे के अंदर वो उस काम या कारोबार की नौइयत के लिहाज से होती है। सैलरी रिसीव्ड यानी कितनी उसमें आमदन होती है, सोशल प्रेस्टीज यानी कितनी उस उसकी इज़्ज़त है माशरे के अंदर, and relative position being enjoyed या जो ओहदा मिला है उसकी क्या हैसियत है या मकाम है माशरे के अंदर। तो इन सब बातों की बिना पर किसी भी शोबे या पेशे को कमतर या काबिल कदर समझा जाता है। मश्क मुकम्मल हो चुकी है। इस वीडियो को रीप्ले कीजिए, इसके साथ साथ पढ़ने, समझने और लिखकर प्रैक्टिस करने की कोशिश जारी रखिए।